Hello Everyone, मैं हूं मनीष और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Corpus juris. आज की इस वीडियो में जो है हम डिस्कस करने करेंगे समन के अंतर्गत जो है 65 और 66 को, ठीक है, यानी कि Section 65 को भी डिस्कस करेंगे और 66 को भी डिटेल में हम स्टडी करेंगे। जैसा कि हम अपने प्रीवियस वीडियो में जो है हम डिस्कस कर चुके हैं 61 से लेकर के 64 तक। एक बार फिर से रिकॉल करा दे, 61, 62, 63 और 64 कौन-कौन से सेक्शन हैं। बात करें 61 की तो वो समन की प्रारूप बताता है, फॉर्म ऑफ समन्स की बात करता है। 62 जो है समन हाउस सर्व्ड यानी कि समन की तामील कैसे की जाए। 63 जो है service of summon on corporate bodies and society, यानी कि ये उस समय उस उसकी बात करता है यदि कोई निगमित निकाय सोसाइटी पर समन की तामील करने की बात 63 करता है। वहीं जो है 64 जो है बात करता है service when person summon can be can not be found, यानी कि जब समन किए गए व्यक्ति न मिल सके तब उसकी तामील कैसे की जाए। तो ये जो हमने जो है 61 से लेकर के 64 तक जो है हम अपने प्रीवियस वीडियो के सेक्शन में जो है हम ये सारी चीज़ें देख लिए हैं। यदि आप मेरे चैनल में नए व्यूअर्स हो तो प्लीज़ लाइक Subscribe जरूर करें, अपने दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करें। और लास्ट में जो है आप इस वीडियो का जो आपको कैसा लगा ये, ये कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएं, ठीक है। चलिए देखते हैं 65 क्या करता है। 65 जो है बेसिकली ये कहता है कि procedure when service can not be affected, effected as before provided, यानी कि जब पूर्व उपबंधित प्रकार से तामील न की जा सके तब प्रक्रिया, यानी कि 62 से लेकर के यदि 64 की जो प्रक्रिया बताई गई है, मोड्स जो बताए गए हैं, ठीक है, अ, समन के की ता, जो तामीली की ढंग बताई गई है, यदि इसमें जो है वो चीज़ें सारी चीज़ कवर नहीं होती हैं तब जो हम 65 की बात करते हैं। ये जो है कह रहा है 65 का सेक्शन, ठीक है। यानी कि बेसिकली अगर हम एक कंक्लूजन के तौर पर बताएं तो ये 65 कहता है जब कुटुंब का कोई सदस्य न मिले तब तामील, यानी कि उस समय ये 64 क्या बताता है, जब समन किए गए व्यक्ति न मिले तो कुटुंब के कोई व्यक्ति को, वयस्क व्यक्ति को समन की तामील कराया जाता था। लेकिन अब ये 64 भी नहीं हो रहा है, ना तो 63 भी उसमें शामिल हो रहा है, ना ही 62। तो ये कहता है कि जब कुटुंब का कोई सदस्य न मिले तब तामीली कैसे किया जाए समन की, उसकी बात करता है, ठीक है। यानी कि जब कोई कुटुंब का सदस्य न मिले उस समय जो है समन की तामील कैसे की जाती है, तब ऐसे तामील करने वाला जो अधिकारी होता है, जो मकान होता है, यानी कि अधिकारी क्या करता है, मकान, मकान के, ठीक है, मकान में जो, जिस मकान में वो व्यक्ति जिसके, अ, वि-, विपरीत जो समन की तामीली करवाना है, जिस मकान में वो निवास करता है, ठीक है, उस निवास के किसी सहज दृश्य भाग, सहज दृश्य भाग मतलब जहाँ, जहाँ पे जो है प्रॉपर तरीके से लोगों को दिखाई दे, यानी कि अच्छी तरह से दिखाई देने वाले भाग जिसको कहते हैं, ठीक है, समन की एक प्रति जो है उस पर क्या करेगा, चिपकाएगा, यानी कि जो समन की एक प्रति है उस पर क्या करेगा, चिपका देगा।
ठीक है, और दूसरी प्रति जो है वो क्या करेगा, वो चिपकाने के बाद जो है चिपकाने का नोट लिख करके न्यायालय को देगा। यानी कि फिर से हम एक, एक बार रिकॉल कर दें, यानी कि 65 बेसिकली क्या करता है, जब कोई आ, Summon भेजने वाला अधिकारी क्या करता है, जब देखता है कि कुटुंब का कोई सदस्य नहीं मिलता है तो ऐसे में क्या करता है, जिस मकान में जिसके विपरीत Summon की तामीली करवाना है, जिस मकान में वो रह रहा है वहाँ के किसी सहज दृश्य भाग यानी कि प्रॉपर तरीके से दिखाई देने वाले भाग पर एक जो है प्रति उसका चिपकाएगा और दूसरी प्रति पे क्या करेगा, वो नोट लिख करके चिपकाने, उसके बाद जो है इस तरह से चिपकाने का नोट लिख करके, यानी कि किस फॉर्म में वो चिपका रहा है, किस जगह पे चिपका रहा है, वो सारी चीज़ें लिख करके न्यायालय के जो है, न्यायालय के यानी कि कोर्ट को जो है वो भेज देगा। ठीक है, तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आया होगा। ठीक है, इस तरह से जो Summon की तामीली है वो वैलिड माना जाएगा, इसे जो है असंवैधानिक या अवैध नहीं माना जाएगा। ठीक है, न्यायालय इस संबंध में यदि कोई जांच करना चाहता है, मान लीजिए अगर बाद में क्लेम होता है, तो वो क्या करेगा, जांच करने का आदेश दे देगा कि जो जो ड्यू प्रोसेस जो जो तरीका है तामीली है कि नहीं है उसकी जांच करके जो है उसको अगर अगर ऐसा कोई गलत तरीके से Summon की तामील करा गया तो पुनः तामील जो है किस प्रकार से की जाए वो आगे के आदेश देगा। ठीक है, तो I hope ये पॉइंट्स आपको समझ में आ ये था 65, यानी कि जो हम जो डिस्कस किए हैं वो Section 65 के बारे में हमने डिस्कस किया। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि Section 66 क्या कहता है। ठीक है, एक और चीज़ हम बता दें कि Section 66 जो है बात करता है सरकारी सेवक पर तामील। ठीक है, यानी कि इस कैसे जो है सर्विस ऑन गवर्नमेंट सर्वेंट की बात करता है। Section 66 जो है service of service of government servant की बात करता है। ठीक है, तो ये क्या क्या कहता है, यदि मान लेते हैं यदि वह व्यक्ति जिस पर Summon की तामील की जाना है कोई सरकारी सेवक हो, यानी कि वो कोई गवर्नमेंट का जो है सर्वेंट हो जिस जिसके पक्ष में जो है Summon की तामील कराना है, तो वो क्या करेगा, न्यायालय उस कर्मचारी के जो स्थानीय कार्यालय होता है जो प्रमुख अधिकारी के पास बात होती है, यानी कि अगर जो ऐसी बात करता है Section 66 जो है गवर्नमेंट क्या कोई सर्वेंट अगर उसके पक्ष में Summon की तामील उसके विपरीत कराना है तो ऐसे में जो जो स्थानीय कार्यालय के प्रमुख अधिकारी उसके पास Summon की दो प्रति भेजेगा और वो अधिकारी जो है Summon की तामील करा करके एक प्रति जिस पर कर्मचारी के हस्ताक्षर कर लिए जाएंगे उसे जो इंडोर्समेंट करके पृष्ठांकन के साथ जो है न्यायालय को वापस भेज देगा। ठीक है, उसका जो पृष्ठांकन ही तामीली का एक सबूत होता है, यानी एविडेंस के तौर पर जो इंडोर्समेंट करके वो भेजा है एक प्रति न्यायालय के पास, वही जो है बताता है कि उसकी तामीली हुई है कि नहीं हुई है। अगर बात करें केवल Summon की कार्यालय में आने की जानकारी, ठीक है, तो वो तामीली नहीं है। अगर मान लीजिए केवल आने की जानकारी है तो वो तामीली नहीं है, लेकिन साधारणतः जो शब्द यहाँ पे इस्तेमाल किया गया साधारणतः वो क्या करेगा, तो ऐसे में जो है प्रत्येक कर्मचारी जो कर्मचारी होते हैं उस कार्यालय के प्रमुख अधिकारी द्वारा तामीली कराई जाती है, ठीक है। उसके बाद यदि कभी-कभी ऐसा स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि सीधे तामीली करना आ, आसान और आवश्यक नहीं होता है, तो ऐसे केस में जो है क्या किया जाता है, जैसे अगर मान लीजिए कि अनावश्यक आसान और आवश्यक हो, मान लीजिए कहीं पे पहुंचा हो उसी टाइम जो है वहाँ पे समन की तामीली उसी को कराना हो तो वहाँ पे जो है डायरेक्ट करा दिया जाएगा। उसके बाद जैसे समय कम है या कर्मचारी उसी स्थान पर किसी अन्य कार्य के लिए आया हुआ है तो उस पर वही तामील करा दी जाएगी और तब अपने प्रमुख अधिकारी को सूचित करके, ठीक है, जैसा भी हो वो अनुमति ले लेगा। यदि जो प्रमुख अधिकारी है समन की तामील नहीं करता है तो वह न्यायालय की मानहानि का अपराधी होगा, ठीक है। ये पॉइंट्स आपको समझना होगा। और उसके बाद जो है आखिरी में ये कि यदि सरकारी जो सेवक है यानी गवर्नमेंटल जो सर्वेंट है वो छुट्टी पर है, वो अपने पिता के पास रह रहा है तो तामील उसके पिता पर की जा सकती है।